नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel deshbhakt पर। दोस्तों, आज की वीडियो में आप जानेंगे कि कुछ ग्रहों की चाल बदलने से आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा और इन ग्रहों की चाल बदलने से आपकी राशि किस तरह प्रभावित होती है और कौन से जातक पर इनका अच्छा असर होगा और किन जातकों पर बुरा प्रभाव पड़ेगा और कौन सी जाति इस महीने मालामाल होने वाली है या किस जाति की या किस जातकों की बल्ले बल्ले होने वाली है। तो दोस्तों, कुछ ग्रहों की चाल बदलने से इस राशि के जातकों पर यह प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, एक अगस्त से शुक्र वृषभ राशि से मिथुन राशि में गोचर करेंगे। दो अगस्त को बुध मिथुन राशि से कर्क राशि में गोचर करेंगे। सोलह अगस्त मंगल मीन राशि से मेष राशि में गोचर करेंगे। सोलह अगस्त से सूर्य कर्क राशि से सिंह राशि में गोचर करेंगे। सत्रह अगस्त को फिर से बुध कर्क राशि से सिंह राशि में गोचर करेंगे। शनि भी वक्री होकर अपनी स्वयं की राशि मकर राशि में विराजमान है और गुरु भी वक्री स्थिति में अपनी राशि धनु राशि में है। तो दोस्तों, जिस राशि के विषय में आज हम आपको बताने जा रहे हैं और इन ग्रहों की चाल बदलने से जिस राशि पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ेगा तो वो राशि है सिंह राशि। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं सिंह राशि के जातकों के बारे में और इन ग्रहों के चाल बदलने से इस राशि के जातकों पर क्या प्रभाव पड़ेगा उसके विषय में। तो दोस्तों, सिंह राशि का स्वामी सूर्य अगस्त माह में दो राशियों कर्क और सिंह में गोचर करेगा। आपके करियर के स्वामी शुक्र इस माह ग्यारहवें भाव लाभ में गोचर करेंगे। बुध इस महीने आपके बारहवें और लगन में गोचर करेंगे। मंगल इस माह आठवें और नौवें भाव में रहेंगे। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि इन ग्रहों के गोचर से सिंह राशि के जातकों के करियर पर क्या प्रभाव पड़ेगा उसके विषय में। तो आपके करियर के स्वामी शुक्र की स्थिति इस महीने अच्छी है। सोलह अगस्त से आपको अपने भाग्य के स्वामी मंगल और राशि स्वामी सूर्य का भी अच्छा समर्थन मिलेगा। इससे पहले थोड़ी सावधानी रखनी होगी। सिंह राशि के लोग महीने के दूसरे भाग में अच्छे परिणाम की उम्मीद जरूर कर सकते हैं। यदि आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो सूर्य और मंगल की स्थिति आपको रोजगार के अवसर दिलाएगी। आपके व्यवसाय से संबंधित मामलों में आपको कड़ी मेहनत करनी होगी।
इस माह कुछ ऐसी परिस्थितियाँ भी बनेंगी कि आप भाग्य से अचानक अवसर की उम्मीद कर सकते हैं। यदि व्यवसाय की बात करें तो आपके व्यवसाय से संबंधित मामलों में आपको कड़ी मेहनत करनी होगी, तभी जाकर आपको सफलता मिलेगी। इस महीने जितनी मेहनत आप करेंगे उतनी सफलता आपको मिलेगी। इस महीने बुध और सूर्य के साथ होने से आपको व्यवसाय के कुछ नए अवसर भी मिल सकते हैं। आर्थिक स्थिति इस महीने अच्छी रहेगी। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और मेरे साथ आखिर तक बने रहें। तो चलिए अब बात करते हैं कि इन ग्रहों के गोचर से सिंह राशि के जातकों के पारिवारिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा या उनका पारिवारिक जीवन इस गोचर से किस तरह प्रभावित होता है उसके विषय में। तो ये महीना आपके प्रेम जीवन में मिश्रित परिणाम देने वाला है। अगर आप अपने रिश्ते में ईमानदार रहेंगे तो आपको संतुष्टि रहेगी। आपको और आपके साथी को किसी तीसरे व्यक्ति के कारण कुछ गलतफहमी हो सकती है। इसके लिए अच्छा है कि किसी की भी बात पर भरोसा ना करें। अपने साथी की भावना को समझने की कोशिश करें और साथी की भावनाओं को सम्मान भी दें। अगस्त महीना आपके पारिवारिक जीवन के लिए मिला-जुला रहेगा। 16 अगस्त तक आपको और आपके परिवार के सदस्यों के बीच में कुछ गलतफहमियां हो सकती हैं। इसके बाद की स्थिति सामान्य रहेगी। किसी रिश्तेदारों का हस्तक्षेप आपके पारिवारिक जीवन में कुछ समस्याएं पैदा कर सकता है। ऐसे रिश्तेदारों से भी सावधान रहें। शनि की दृष्टि अगस्त के माह में दाम्पत्य जीवन पर रहेगी। मीठी नोकझोंक की स्थिति बनी रहेगी। यदि आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखेंगे तो रिश्ते को मधुर बना सकते हैं। यदि आप अविवाहित हैं और विवाह की तलाश में हैं तो इस महीने में विवाह के प्रस्ताव की अच्छी खबर की उम्मीद है। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि इन ग्रहों के गोचर से सिंह राशि वाले जातकों के शिक्षा के क्षेत्र में क्या प्रभाव पड़ता है उसके विषय में। दोस्तों, बृहस्पति की कृपा से इस माह में शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी स्थितियाँ बनेंगी और मंगल आपकी शिक्षा और प्रतियोगिता में मदद करेंगे। यदि आप इस महीने किसी साक्षात्कार या परीक्षा में जाते हैं तो आपको 16 अगस्त के बाद के प्रयास सफल होंगे, यानी तब आप अच्छे परिणाम की उम्मीद कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं सिंह राशि के जातकों पर इन ग्रहों के गोचर से पड़ने वाले प्रभाव के बारे में या उनके स्वास्थ्य जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा उसके विषय में। तो दोस्तों, अगस्त के महीने की 16 तारीख तक स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। ऊर्जा का स्तर भी कम होगा। 16 तारीख के बाद आपको राहत मिलेगी और ऊर्जा का स्तर भी बढ़ेगा। खुद को फिट रखने के लिए योग करें और पौष्टिक आहार लें। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आगे भी मेरे साथ इसी तरह बने रहने के लिए और अपने परिवार, स्नेहीजनों और मित्रों के बारे में जानने के लिए और शिक्षा, व्यापार, नौकरी और लेन देन के क्षेत्र से जुड़ी बातों को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और मेरी वीडियोस को ज़्यादा।